तो मैं आज मानने हैं परदान मंत्री जी से मिला मुख्या मंत्री बनने के बाद पहली बार ये एक कट्सी कॉल थी जो एक अपचारिकता भी है कि मुख्या मंत्री का आउदा संभालने के बाद परदान मंत्री जी से मिले तो उनसे मिलकर लंबी बात्चीत हुई है और अच्छे महौल में हुई है तो मैंने उनको अभी क्यूंके परस्ट मीटिंग थी कोई अजंडा नहीं था एक मिलने का ही अजंडा था एक कट्सी कॉल थी लेकिन फिर भी मैंने तीन बातें उनको उनके समक्ष रखी हैं जिसमें एक क्रंट इशिव के पंजाब में फ्रक्योर्मेंट का सीजन शुरू हो रहा है उसमें पहले जो प्रक्योर्मेंट आ वह से शूरू होती है फस्ट अक्तूबर से लेकिन इसमार केंदर सरकार ने उसको 10 अक्तूबर से कर है आज तक कभी भी पोस्ट पहुन नहीं हुई है प्री पहुन तो हुई है फिछले पंजात सतर सालों में तो मैंने उनको रुक्वेस्ट की है कि आप इसको अभी शुरू करवाएं तो उन्होंने मुझे विश्वाद वाया है कि मैं बात करके इसका हल करूँगा दूसरा पंजाब खेती प्रदान सूपा है एग्री कल्चर हमारी में इंकम है सोर्स ऑफ लिविंग है तो मैंने उनको कहा है कि जो यह तीन बिल का जगड़ा है इसको खत्म करो उन्होंने मेरी बात बड़े ध्यान से सुनी है और मुझे कहा है कि वो भी इसका कोई हल डूबना चाहते हैं और इस दिशा में चल रहे हैं किस्थानों से मैंने उनको डायलॉग शुरू करने की बात की है जो पिछले समय से तूटा हुआ है क्योंकि डायलॉग से ही बात हल होगी तो मैंने उनको कहा है कि ये तीनों बिल इनको खत्म होना चाहिए और मैंने अपने इस समंद्वें बिशे में बात रखी है कि पंजाब की एकॉनमी खेती पे समंदत है खेती से चलती है पंजाब तभी प्रोग्रेस करेगा अगर हमारा किसान और खेत मजदूर पंजाब ने हमेशा देश के लिए देश की एक्ता के लिए देश की अजादी के लिए बड़ी लड़ाई लड़ी है इसलिए पंजाब को ऐसे मामलों से धूर रखना चाहिए और ये मसला है जो जल्दी हल होना चाहिए तीसरा जो मैंने उनसे बात कही है कि पाकिस्तान और इंडिया कोरीडोर जो बना है जहां से गुरुगार को जाया जाता है उसके लिए मैंने कहा है कि कोविड की बज़ा से बंद हो गया है उसको तुरंथ खोल दिया जाए तांके शर्दालू है जो वो शर्दा से वहां जाकर अपनी शर्दा सोन फेट कर सकते हैं तो ये तीन बातें जो मेंन थी जो मैंने उन से रखी है इसके अलावा कुछ और्गैनिक खेती पे भी बात हुई है तो एक अच्छे महौल में बाते हुई है उसके लिए जैसे एक सीएम से ब और मैं आप सब का भी दन्यवाद चाट वागता हुई है ता चुक्या के बड़ी छेती हो कि उन्हान ने किया मैं हाल कर रहा हुई है यार मुझे एक बात बताओ कौन सी इंटेलिजेंस है कि आपको मेरे से पहले पता जल गए कि 40 मिनिर बात हुई है या पत्तर कारता है इस ही होनी चाहिए वैसे वैसे यार प्रॉड आफ यू प्रेस है जो देश की उससे सब कुछ डिपेंड करता है अपने व्यूज दिये हैं लंबी बात हुई है वो भी हल करना चाहते हैं इस मसले को मैंने उनको खास तौर पर क्या किया है कि मेरा पंजाब सफर कर रहा है मेरे पंजाब की अपनजाब की लड़ता है मरता है और हमेशा आजादी में देश की एक तालिये के लिए वी हमने बलीदान दी है तो इसकी जो यह संकत आ गया है अग्रिकल्चर का इसको दूर करें तर्यावाज आजाब at this point in time but on that note let's slip into a very quick break we'll be back with you